भगवानपुरा शेत्र के ग्राम रस गांगली में बिजली कनेक्शन न होने के बाद भी ग्रामिनों को बिल दिये जा रहे हैं जिसके शिकायत लेकर ग्रामिन जिला कलेक्टर कार्याले पहुचे और ग्यापन सोपा इस दोरन ग्रामिनों ने बताए कि विभागी लापरवाई से उभुकता परिशान है हालत यह है कि गाउं में पोल नहीं लगने के अलावा लोगों के घरों में बिजली की केबल और मिटर न लगे होने के बाद भी मन माने तरीके से बिल थमाये जा रहे हैं और शिकायत करने पर विभागी अधिकारी संतोष जनक जवाब नहीं दे रहे ऐसे में ग्रामिनों ने मोर्चा खोला और समस्या का निराकरन करके बिजली कनेक्शन की मांग की खरगोन से जैनत गुपता की रिपोर्ट अब नहीं पर शिकायत करी नहीं करें तर भी लग गए थे वर तार भी लगने के बाद भी वापस तार भी निकाल ले यह ते क्या नाम है आपका मेरा नाम काशिराम है क्या चाहते आब आप हम चाहते हमारे गाव में लाइट हो जाए लेकिन लाइट अभी तक नहीं चालू हुई और बील हमारे पास यह मान के चलो एक एक बील 6600 का आ रहा है और बी ना तो मीटर लगे है ना कुछ भी नहीं लगे उसके बावजूद भी बील इतना हमारे गरीब लोगों को थमाज जा रहा है क्या मांग करते हैं अप हम यही मांग सरकार से और कलेक्टर मोहदई से निवदन है कि हमारी लाइट जल से जल चालू करें और जो पुराने बील है उनको बील को माप किया जाए बीजली है नहीं फिर भी बील देती है बीजली नहीं है उसके बावजूद भी बील देती है क्या नाम है आपका मेरा नाम है गोरेलाल सोलंग की रख गांगली पंचाइड है आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें